अच्छी खबर आमाद्वी पार्टी के लिए आमाद्वी पार्टी के विस्तार के लिए और केजरी वाल मॉडल ऑफ गवर्नेंस से प्रभावित होके जो डवलप्मेंट हो रहा है जैसे मैं सुबह भी कहा रहा था देश में हर जगे से जो लोग इस बात में यकीन करते हैं कि इस देश की पॉलिटिक्स को अब एजुकेशन की दिशा में आगे बढ़ना चाहिए हेल्थ की दिशा में आगे बढ़ना चाहिए रोजगार की दिशा में आगे बढ़ना चाहिए और डवलप्मेंट की दिशा में आगे बार शुरू हो गया तो उससे प्रभावित होके जैसा आप देख रहे हैं अशोक तमर जी जो पूर संसत भी है और कॉंग्रेस में बहुत बड़ी-बड़ी जिम्मेदारियों पर रह चुके हैं एनसुआई के नेशनल प्रेजिडेंट रह चुके हैं यूथ कॉंग्रेस के न जी की राजनीती को हर्याना में भी आगे लेके जाना और देश भर में इनके अनुभव का पार्टी को फायदा मिलेगा इनके साथ साथ हर्याना से पत्रकार शेवकुमार शर्मा जी भी जोइन कर रहे हैं और संदीब भारतवाज जी और विशाल विकास भारतवाज जी जो कर रहे हैं यहां पर तो मैं आपका बहुत स्वागत करता हूं पार्टी में आपका स्वागत है और मैं चाहूंगा आप भी दोशब्थ रखें अधनीय मनिश शोदिया जी आधनीय हमारे शुश्विल गुपता जी भाई मेंदर जी और तमाम साथी गन जो आज और साथी मंत्री और आमादमी पार्टी के रास्टिय सयोजक अर्विंद केजरिवाल जी का अवारियों धन्यवादियों की उन्होंने मुझे भी और हमारे जो आज सेक्डो मेहतुपूर्ण लीडर हैं पूरे हरियाना के आज उनसे उन्होंने इंट्रेक्शन किया और अपनी मुझे पार्टीयों की एक इच्छा थी कि कुछ इस देश के लिए मजबूती से लडाई लड़ी जाए किसानगरी मजदूर की लड़ी जाए चोटे दुकानदार की करमचारी की लड़ाई लड़ी जाए और इस देश को बचाये जा सके और जो भी हमारे मनीश जी ने कहा क केजरिवाल मॉडल ऑफ जो गवर्नेंस हैं डेवलेमेंट है और उसके साथ साथ वो विचारधारा जो पूरे देश को एक जोड़ करके और भाईचारे के साथ इस देश को आगे बढ़ाना चाहती है जो कुर्बानियों के इतियास में विश्वास रखती है जो देश को नई उचाहिएंगों पर लेकर के जाना चाहती है उस मॉडल के साथ हम लोगों ने और हमारे साथियों ने अपने आपको जुड़ा महसूस किया और मैं मानता हूं कि आने वाले समय में वो एक आशा की करण है, एक रोशनी की करण है, मैं तमाम साथियों को बदाई देता हूं, जो आम आदमी पार्टी के साथी रहे, उन लोगों ने जिस तरीके से महनत करी और लगातार एक शौट स्पैन अफ टाइम के अंदर, जिस तरीके स एक मजबूत इंप्रिंट उन्होंने पूरे देश की राजनीती में छोड़े हैं, उसके साथ हम कंदम बन करके, हम भी क्योंकि मैं फोजी परिवार से हूं, किसान मजदूर परिवार से हूं, और राजनीती में इसलिए आये थे कि कुछ अच्छा करेंगे, लेकिन जब हमन तीन दशक देश की राजनीती को युआ एक्टिविस्ट के रूप में दिए, छात्र एक्टिविस्ट के रूप में दिए, इलेक्टरल, पॉलिटिक्स के मादेम से सांसद और संग्ठन का काम करके दिए हैं, और मैं मानता हूं कि देश में आपार संभावनाय हैं, और जो चुनोतिया हैं, वो हम सब लोग मिलकर के उसका मुकाबला कर सकते हैं और उसमें एक जो मजबूत इस देश के भारत माता के लाल हैं, जो मुझे लगता है कि आने वाले समय में और मजबूती से इस देश के राजनितिक पटल पर उबर करके आएंगे अपने आम आदमी की सोच के साथ, वो केजरिवाल जी हैं और यही सोच को आगे बढ़ाते हुए हमने उनका हाथ पकड़ा है और मुझे पुरा यकीन है कि जो आने वाले समय की लड़ाई है, एक तो इलेक्टरोल पॉलिटिक्स और इलेक्टरोल सक्सस की लड़ाई है, दूसरी विचारदारा सिंधा अंतोर नित्रुतों की लड़ाई है, लोगों की लड़ाई है, तो उसको और बखु भी लड़ेंगे, और जो भी हमारे जूटी लगेगी उसके लिए, पूरा हमारा अनुभव, हमारी चमता, हमारा समर्पन, वो उनके साथ है, और मैं इतना ही कहते हुए कि भारत माता का ल अंदर हारतिक अबिनंदन करता हूं, इन्होंने धराम और जाती की राजनीती को छोड़के, काम की राजनीती को अपनाया, भ्रस्टाचारी व्यवस्ता को छोड़के, इमानदार राजनीती को अपनाया, हार्याना की जो हालत, शिक्षा और चिकिस्षा के छेत्र में खस्त हो चुकी है हार निगम के अंदर भृस्ताचार व्यापत हो चुका है बेरुजगारी के अंदर हर्याना नंबर वन हो चुका है उस व्यवस्था को बदलने के लिए हम सब मिलके बहनत करेंगे और जिस तरीके से दिल्ली के अंदर विकास किया है दिल्ली को दुनिया के एक बह जहरा हर्याना बनेगा ताकि हर्याना का जो भाईचारा खतम कर दिया है एक ऐसी राजनितिफ एलाके जो एक दूसरे के खिलाब भड़काते हैं धरम के नाम पे जाति के नाम पे उसको खतम करके खुशाल हर्याना बनेगा भाईचारे का हर्याना बनेगा जैना